Hello friends, welcome to NiMi Technical Classes, changing the way of learning. और स्वागत है आप सभी का NiMi Technical Classes के यूट्यूब चैनल में। तो प्यारे भाइयों, आज हम लोग कैपेसिटर के क्वेश्चनों को सॉल्व करने वाले हैं। इसमें आपको कुछ प्रश्न मिलेंगे इंडक्टर के और कुछ प्रश्न मिलेंगे कैपेसिटर के, यानी कि इंडक्टर और कैपेसिटर इन दोनों का कंबाइंड क्वेश्चन आपको यहाँ पे सॉल्व कराया जाएगा। तो इस सेशन को प्रारंभ करने से पहले हर रोज़ की तरह आप भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। इसके बाद हम अपने इस सेशन को प्रारंभ करते हैं। तो आज का ये जो क्वेश्चन रहने वाला है कैपेसिटर का, तो इसमें से हम देखेंगे कि किस किस टाइप का कैपेसिटर के एग्जाम में पूछे जाते हैं प्रश्न और उनको हम लोग सॉल्व करेंगे, करेक्ट। तो ये हमारा कल का क्वेश्चन था जिसको हम आज सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए अपने इस प्रश्न के सिलसिला को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित विकल्पों में से सबसे अधिक प्रतिरोधकता किसकी होती है? रबर की या टेफ्लॉन की, माइका, पीवीसी? बताइए इसमें से सबसे अधिक प्रतिरोधकता रजिस्टिविटी किसकी होती है? तो ये होती है देखिए टेफ्लॉन की। किसकी होती है? यह टेफ्लॉन की होती है, दस की घाते चौबीस ओम। देखिए इतना हाई रजिस्टिविटी टेफ्लॉन का होता है। और रबर का होता है वन इंटू दस की घाते तीन ओम मीटर, करेक्ट। तो ये हो गया आपका रबर का, और टेफ्लॉन का होता है दस घाते चौबीस ओम। तो ये हो गया आपके कल का क्वेश्चन का जवाब, करेक्ट। अब हम अपना नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का जो क्वेश्चन है वो प्रारंभ करने वाले हैं, जो कि सबसे पहला क्वेश्चन हमारा इंडक्टर का है, ठीक है। तो आप सभी जवाब दीजिएगा ये इस इंडक्टर के क्वेश्चन का। एक शुद्ध प्रेरक में वोल्टेज और करंट के बीच अंतर क्या होता है? इसका फेजर डायग्राम से समझते हैं हम लोग कि इनका फेजर डायग्राम कुछ इस तरह का होता है, करेक्ट। अब इसमें होता क्या है देखिए कि यहाँ पे होगा मेरा वोल्टेज, करेक्ट। हमसे पूछा है कि वोल्टेज और करंट के बीच का डिफरेंस कितना होगा। वोल्टेज मेरा यहाँ पे होगा और करंट यहाँ पे होगा, ये हो गया मेरा आई। इनके बीच में डिफरेंस तो है नब्बे डिग्री का, करेक्ट। और ये लीड होगा या फिर लैग होगा। तो जब भी बात इंडक्टर की करें तो हमेशा इसमें लैग होता है, करेक्ट। ये नब्बे डिग्री लैग होगा, यानी कि नब्बे डिग्री वोल्टेज से पीछे होगा। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। यदि हमसे कैपेसिटर के बारे में पूछा होता तो नब्बे डिग्री लीड, फिर करंट हमारी यहाँ आ जाती लीड करके। कैपेसिटर का काम क्या होता है कि जो करंट और वोल्टेज के बीच का जो डिफरेंस होता है उसको बढ़ा देना, करेक्ट। और इंडक्टर में ये घट जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। और यूनिटी होता है देखिए रजिस्टिव में, प्रतिरोध में, यदि शुद्ध प्रतिरोध की बात करें तो वहाँ पे आ जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए ये दिल्ली मेट्रो अभी फरवरी 2020 में जो एग्ज़ाम हुआ था रिसेंटली, उसी का क्वेश्चन है जिसको हम लोग सॉल्व करेंगे। एक डीसी सप्लाई से संयोजित शुद्ध इंडक्टर अपने स्थिर अवस्था में कार्य करता है। किस तरह कार्य करता है अपने स्थिर अवस्था में? शॉर्ट सर्किट की तरह, ओपन सर्किट की तरह, या फिर वोल्टेज सर्किट, कैपेसिटिव सर्किट। एक डीसी सप्लाई में संयोजित शुद्ध इंडक्टर, जब बात इंडक्टर की कहा गया है तो कैपेसिटर सर्किट तो हो नहीं सकता। वोल्टेज ओपन या शॉर्ट, तो ये देखिए होगा शॉर्ट। मैं आपको यहाँ पे बता दूं, यदि इंडक्टर के लिए पूछा जाए, जब पूछे इंडक्टर के लिए तो इंडक्टर एसी में ये ओपन सर्किट के, सॉरी शॉर्ट सर्किट की तरह कार्य करती है, करेक्ट, शॉर्ट सर्किट की तरह। और ये डीसी में भी कार्य करती है शॉर्ट सर्किट की ही तरह, यानी कि ये चाहे एसी सप्लाई दो या फिर डीसी सप्लाई दो इंडक्टर में, ये दोनों में शॉर्ट सर्किट की तरह ही काम करेगी। लेकिन जो हमारा कैपेसिटर होता है वो कैपेसिटर केवल एसी को ही पास करता है, वो डीसी को पास होने नहीं देता है। क्यों नहीं होने देता? क्योंकि वो ओपन हो जाता है। तो हम ये समझते हैं कि कैपेसिटर का उपयोग केवल एसी परिपथ में ही किया जा सकता है, डीसी में हम उसका प्रयोग नहीं कर सकते, करेक्ट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा, हेनरी निम्नलिखित विकल्प में से किसकी यूनिट होती है? कैपेसिटर की या इंडक्टर की, इंपीडेंस की या प्रवेश्यता की? हेनरी देखिए होती है इंडक्टर की, यह है हमारी, यहाँ पे आएगा आपका वन मिनट, ये हमारी इंडक्टर की हेनरी होती है, करेक्ट, इसकी होगी हेनरी, और कैपेसिटर का होता है फैराड, करेक्ट। इंपीडेंस, इंपीडेंस का होता है ओम, और प्रवेश्यता क्या होता है? इंपीडेंस का जो जस्ट उल्टा होता है ना, वो उसको हम बोलते हैं एडमिटेंस, और एडमिटेंस का दूसरा नाम है प्रवेश्यता, और इस प्रवेश्यता का मात्रक होता है सीमेंस, करेक्ट। तो हमसे पूछा गया है हेनरी किसकी यूनिट है, तो हेनरी है इंडक्टर की यूनिट, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। बाकी आप देख लीजिएगा, मैंने आपको सारा डिटेल्स बता दिया कि कौन किसका वो यूनिट होता है, करेक्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ, सीलिंग फैन में उपयोग किया जाने वाला संधारित्र का संधारित्र क्या है? सीलिंग फैन में उपयोग किया जाने वाला कैपेसिटर का कैपेसिटेंस पूछता है, ठीक है। कैपेसिटर तो एक पदार्थ का टुकड़ा है और उसका जो, उसके अंदर जो गुण है उस कैपेसिटर के अंदर जो कहलाता है कैपेसिटेंस। तो सीलिंग फैन में हम कितने कैपेसिटेंस वाला कैपेसिटर का यूज़ करेंगे? तो ये देखिए ढाई माइक्रोफैराड वाला कैपेसिटर ही हम प्रयोग करते हैं सीलिंग फैन में। और एक बात और जान लीजिए कि जो सीलिंग फैन में कैपेसिटर होता है वो पेपर कैपेसिटर होता है, राइट, वो होता है पेपर कैपेसिटर। अब कैपेसिटर का काम क्या-क्या होता है? इसका कार्य होता है कैपेसिटर का, कैपेसिटर का कार्य, इसका देखिए सबसे पहला कार्य होता है फेज विभक्त करना, करेक्ट, फेज विभक्त। और इसका दूसरा काम होता है पावर फैक्टर सुधारना, पावर फैक्टर सुधारना। और कैपेसिटर का कार्य होता है स्पार्किंग कम करना, स्पार्किंग घटाना। तो ये हो गया कैपेसिटर का कार्य। ये तो कैपेसिटर के तीन कार्य हैं, आप इन चीज़ को नो-, इस चीज़ को नोट कर लीजिए और फिर आगे बढ़ते हैं हम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है धारिता की इकाई क्या होती है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, दिल्ली मेट्रो 2017 का क्वेश्चन है, शिफ्ट फर्स्ट का, कि धारिता की इकाई क्या होती है। कुलम्ब होती है या हेनरी होती है? हेनरी तो नहीं हो सकती, अब भी हमने देखा। जूल या फैराड। मैं सबका बताता हूँ कि कुलम्ब किसका होता है, ये होता है आवेश का, राइट। हेनरी होता है हमारा इंडक्टर का, ये हो गया इंडक्टर का। जूल होता है कार्य का, और उष्मा का भी मात्रक जूल ही होता है। फैराड, ये फैराड होता है हमारा कैपेसिटर का, और कैपेसिटर को ही हम बोलते हैं धारिता। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा कि धारिता की इकाई फैराड होगी, राइट। बहुत इजी क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत। देखिए आपको यहीं से आप पता लगा सकते हैं कि ये जो हमारा कैपेसिटर का क्वेश्चन का लेवल है ये किस लेवल तक पूछा जाता है, करेक्ट। शुद्ध धारिता सर्किट के माध्यम द्वारा एसी के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही है? ये है हमारा करंट, आप इसको करंट पढ़िएगा। करंट चरण वोल्टेज में है, या करंट 90 डिग्री से वोल्टेज से पीछे रहता है, या करंट 90 डिग्री से वोल्टेज के आगे रहता है, या फिर करंट जीरो होती है। तो हमें पूछा गया है शुद्ध हमें पूछा गया है कि शुद्ध कैपेसिटर के बारे में, शुद्ध धारिता के बारे में।
करेक्ट। तो शुद्ध धारिता के बारे में यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा कि इसमें करंट वोल्टेज से हमेशा आगे रहती है, राइट। वोल्टेज हमेशा करंट से आगे रहती है। यदि कैपेसिटर के सॉरी इंडक्टर के बारे में पूछता तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाता कि करंट वोल्टेज से 90 डिग्री पीछे रहता है। और यदि प्रतिरोध के बारे में पूछता तो करंट वोल्टेज ये दोनों फेज में होते, ये दोनों चरण में होते, इन फेज होते। जो फेज और सॉरी करंट और वोल्टेज के बीच जो डिफरेंस होता है वो यहाँ पे जीरो होता, ठीक है। लेकिन अभी आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। चलिए ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, किस आवृत्ति पर इंडक्टिव रिएक्टेंस और कैपेसिटिव रिएक्टेंस दोनों बराबर होते हैं? ऐसा कौन सा आवृत्ति है इन चारों में से जिसमें इंडक्टिव और कैपेसिटिव रिएक्टेंस की जो वैल्यू होती है वो दोनों सेम एक समान या बराबर हो जाती है? क्या अनुनाद आवृत्ति में, निम्न आवृत्ति, प्राकृतिक आवृत्ति नहीं, ऐसा प्राकृतिक आवृत्ति तो होता नहीं, नेचुरल कोई आवृत्ति नहीं होती। उच्च आवृत्ति, ये उच्च और निम्न का मामला नहीं है, ये मामला है रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी की। अनुनाद फ्रीक्वेंसी जब होती है सर्किट की, उस समय उस कंडीशन में जो हमारा एक्सएल होता है वो एक्ससी के बराबर हो जाता है, इन दोनों का मान एक दूसरे के बराबर हो जाता है, करेक्ट। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प निर्वात के सापेक्षिक चुंबकशीलता को दर्शाता है? ध्यान दीजिएगा, म्यू बराबर mu naught into mu R, correct. ये होता है हमारा पारगम्यता, इसको बोलते हैं हम पारगम्यता। और ये जो होता है म्यू नॉट, ये होता है हवा और निर्वात, हवा और निर्वात का पारगम्यता। अब ध्यान दीजिएगा, इसी पारगम्यता को ही चुंबकशीलता बोला जाता है। और यहाँ पे हमारा जो म्यू आर है, म्यू आर होता है आपेक्षिक पारगम्यता, करेक्ट, आपेक्षिक पारगम्यता। तो इसमें आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो हमसे पूछा गया है क्वेश्चन में कि निर्वात के सापेक्ष, सापेक्षिक चुंबकशीलता क्या दर्शाता है, तो हवा और निर्वात का जो चुंबकशीलता हमसे पूछता तो हमें यहाँ पे करना पड़ता कि फोर पाई इंटू दस की घाते यहाँ माइनस सात होगा, ठीक है। फोर पाई इंटू टेन की पावर माइनस सेवन हेनरी प्रति मीटर हमसे पूछा गया है निर्वात के सापेक्षिक चुंबक चुंबकशीलता। तो निर्वात का सापेक्षिक चुंबकशीलता हमेशा होता है म्यू नॉट बराबर वन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और इसका मात्रक होता है हेनरी प्रति मीटर, करेक्ट। और ये जो हमारा म्यू आर है ये मात्रकहीन है, इसका किसी भी प्रकार का कोई मात्रक नहीं होता।
करेक्ट। अभी हम लोग पढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ को। एक लघु परिपथ, लघु पथित संधारित्र का वोल्टेज क्या होता है। एक कैपेसिटर है हमारे पास, करेक्ट, इस प्रकार का ये कैपेसिटर है, इसके बीच में कोई माध्यम भरा हुआ है। यदि ये शॉर्ट हो जाता है तो कैपेसिटर का जो वोल्टेज है वो क्या हो जाएगा। जब शॉर्ट होता है तो उस दरमियान रेजिस्टेंस हो जाती है ज़ीरो, और जब रेजिस्टेंस ज़ीरो हो जाती है तो हमारी वोल्टेज भी हो जाती है ज़ीरो, करेक्ट। वही हमसे पूछा है कि ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा कि वोल्टेज हमारी हो जाएगी ज़ीरो, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर टेंथ है हमारा, धारावाही एक्सेसरीज की धारिता उस अधिकतम धारा को प्रवाहित करने के लिए कैसी होनी चाहिए जिसे संयोजित उपकरण बिना हुए प्रभावी, प्रवाहित कर सकता है। ये देखिए, ये तो क्वेश्चन आपका वायरिंग का आ गया है, बट कोई बात नहीं, हम इसको भी देख लेंगे, ठीक है। चाहे कोई क्वेश्चन हो, क्वेश्चन चाहे किसी का भी हो, हम उसको देख लेंगे, बस वो आ जाए बस हमारे सामने, करेक्ट। तो ये है देखिए वायरिंग का क्वेश्चन। हमसे क्या करा कि धारावाही एक्सेसरीज, हम एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं एक स्विच को, हम मान लेते हैं एक स्विच को, करेक्ट। ये धारावाही एक्सेसरीज है, इसकी जो धारिता यानी कि कैपेसिटेंस, इसकी जो क्षमता है उस अधिकतम धारा को प्रवाहित करने के लिए कैसी होनी चाहिए। ये जो स्विच है, मान लीजिए कि एक सर्किट है हमारी, उस सर्किट में 15 एम्पियर का धारा प्रवाहित हो रहा है, करेक्ट। तो ये हमारे स्विच की जो कैपेसिटी है, इस स्विच की जो रेटिंग है, ये कितनी होनी चाहिए, ये कम से कम 16 एम्पियर की होनी चाहिए, यानी कि अधिकतम धारा को प्रवाहित करने के लिए बड़ी होनी चाहिए। रेटिंग जो सर्किट में करंट प्रवाहित हो रही है उससे अधिक होनी चाहिए स्विच की, करेक्ट। तो ऑप्शन छोटी वाली तो हटा दीजिए, ये तो हो गया ख़त्म। अब जिसे संयोजित उपकरण बिना ओवर स्ट्रेट हुए प्रवाहित कर सकता है। ओवर स्ट्रेट का मतलब होता है कि जैसे कि मान लीजिए कि इसमें, इस सर्किट में हमारी 15 एम्पियर का धारा प्रवाहित हो रही है और 16 एम्पियर का हमने स्विच लगा रखा है, तो ये स्विच क्या करेगा कि बिना किसी ओवर स्ट्रेट का, बिना किसी व्यवधान का करंट को प्रवाहित आसानी से करा सकता है, राइट। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, धारिता किससे प्रवाहित नहीं होती। अभी देख लेते हैं, एक हमारे पास फॉर्मूला होता है सी बराबर epsilon A divide by D. यहाँ से देखिए किससे किससे प्रभावित नहीं होती। ये एप्सिलॉन होता है माध्यम, ये क्या होता है हमारा, ये होता है माध्यम। इसी माध्यम के अकॉर्डिंग कैपेसिटर का नाम दिया जाता है, paper capacitor, mica capacitor, ceramic capacitor, ठीक है। तो ये माध्यम, ये होता है हमारे पास जो प्लेट की, जो हमारे पास इलेक्ट्रोड होती है, उस इलेक्ट्रोड का एरिया, उसकी मोटाई, डी होती है दो प्लेट के बीच की दूरी। तो किस किस चीज़ से प्रभावित हो रही है, माध्यम से, बिल्कुल।
पैर परावैद्युतांक माध्यम से प्रवाहित हो रही है और एरिया प्लेटों के बीच का क्षेत्रफल से भी प्रवाहित हो रही है और डी प्लेटों के बीच की दूरी से भी प्रवाहित हो रही है। लेकिन कैपेसिटर की कैपेसिटी किससे प्रवाहित नहीं हो रही है? तो ऑप्शन नंबर हमसे हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। यही इस चीज़ से हमें प्रवाहित नहीं हो रही है, बाकी से तो प्रवाहित हो रही है, इसलिए ये हो गया गलत। हमसे पूछ रहा है कि किससे प्रवाहित नहीं होती, तो वो नहीं होती फ्रीक्वेंसी से कोई लेना देना नहीं होता है कैपेसिटर को। तो दोस्तों टोटल इलेवन क्वेश्चनों को हम लोग सॉल्व कर लिए हैं और बाकी का जो अगला क्वेश्चन है ये देखिए मैग्नेट से संबंधित, यानी कि चुंबक से, चुंबक के यूनिट का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन भी बड़ी ही मज़ेदार क्वेश्चन है दोस्तों। अब नेक्स्ट वीडियो हम इन लोगों को सॉल्व करेंगे और आज का हम इतना ही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तब तक आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि और भी विद्यार्थी इसे देख सकें और इन सवालों को हल कर सकें। तो दोस्तों आज का सेशन हमारा यहीं तक का है और बहुत ही जल्द मिलेंगे हम लोग एक नए चैप्टर के साथ, एक नए वीडियो के साथ, जिसमें आपको नए नए तरीके से और नए नए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, वहाँ पे हम लोग उनको सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कर दीजिए लाइक और अपने प्यारे साथियों के साथ कर दीजिए इनको शेयर। तो दोस्तों बहुत ही जल्द मुलाकात होगी हमारी और आपकी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए ओके, thank you.